मुआ दोस्तों कैसे हैं आप सब ठीक हैं उमीद है आप सब खेर खेरत से होंगे वेलकम बैक तो अनेधर व्लोग आज ना काफी दिन के बाद मैं व्लोग बना रहा हूं मेरा ना मुबायर खराब हो गया था जिसके जैसे व्लोग नहीं पना पर आज ना दोस्तों हमने गंदूम के उपर जरी बुटी मार्स का सप्रेक करने हैं आप देख सकते हैं पहला पानी हमने इसको लगा दिया तब जैसे वत्रा है इस लिए इसके उपर गंदूम के उपर सप्रेक करेंगे हैं आज ना हम गंदूम की फसल के ओपर अट्लांटर सुपर का सप्रेक करने जो के बाहर की प्रोड़क्ट आपको मैं दिखाता हूँ अट्लांटर सुपर है इसको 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 इस्तमाल करने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ ये खोश्क वत्र में की जाती है सप्रे अगर आप वत्र गीला हो तो पिर स्ट्रेस का शिकार हो जाएगी और जलना शुरू हो जाएगी इस्तमाल करते हैं वक्त आ पहले आपने ये पैकिड इस्तेमाल करनें अपने मेलूल से भोगाए सब लेके 120 लीटर तक आपने पानी इस्तेमाल तर नहीं दो घ्री उटती और अब करने खर Κार करेंगे तो आपकी फसल स्ट्रेस का शिकार हो जाएगी और पीला होना शुरू हो जाएगी बाद में आपने इसके अंदर मेलूल इस्तमाल करते हैं पहले पैकेट डालें फिर यह जॉइंट डालें बाहर का इसका इस्तमाल चरीका आपको दिखा देता हूं करते हैं करते हैं करता है करता है यि न हुआ है कर दोई सकता हुआ है जो भाई अभी नए है हमारे चैनल पर जल्दी से हमारे चैनल को जो को सब्सक्राइब करें इस तरह की वीडियो देखने के लिए बैल आइकन तबहें ताकि आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन आजाएं अगर सप्रे करने के बाद आपकी फसल पिलाट बन का शिकार हो जाए स्ट्रेस का शिकार हो जाए यानि आपने परेशान नहीं होना ऐसे मुके पर आपने आठ से दस दिन के बाद पानी लगाने अपने फसल को कुछ किसान वही परेशान होके फोरण ही पानी लगा देते हैं जिसकी वज़ेसे मजीद स्ट्रेस का शिकार हो जाती है और कुछ किसान वही जूजा का च्छटा कर देते हैं ऐसा नहीं करना चाहिए बलके आप इंतज करना चाहिए और उस दस बाना दिन के बाद में फैसल को पानी लगाए और उसके बाद कोई भी हमाइना इसेट करें और ठीक हो जाएगी आपके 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 गंदुम की फसल पे अलहमदूला सप्रे हो गया इस आज के व्लोग को करते हैं एंड वीडियो अगर आपको मारी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जूरू पर एंक्स पर वाचिंग माई वीडियो आप साब अपना ख्यार रखेगा